इस भी इस Video में हम लोग सीखने वाले हैं सैमसंग सेमी ऑटोमेटिक जो डबल ड्राम वाला जो वॉशिंग मशीन है उस पर प्रॉब्लम आ रहा है, वो प्रॉब्लम दूर करेंगे। इस पर कम मतलब कस्टमर का कहना है कि मशीन तो चल रहा है लेकिन स्प्रिंग वाला जो मोटर है वो नहीं घूम रहा है। ये 7.2 kg Samsung semi automatic washing machine है, तो इसको हम देखेंगे क्या प्रॉब्लम है और रिपेयरिंग करेंगे। तो देखते हैं कैसे दूर किया जाता है और क्या प्रॉब्लम है। मैं हूं जाहिर, आप देख रहे हो technical Hulchal यूट्यूब चैनल। मेरे चैनल पर नया हो और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब के साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे सेट करके रखना इस टाइप नॉलेजफुल Video देखने के लिए। तो ये सेमी ऑटोमेटिक जो वॉशिंग मशीन है ये तो कस्टमर के के साथ प्रॉब्लम सुनने के बाद पता चला कि ये वायर चूहे ने काट दिया होगा या मोटर नहीं वायर नहीं चल रहा है, क्योंकि ज़्यादातर ये वायर पीछे सारा चूहे ने काट देता है। तो हम लोग पीछे का जो बैक साइड का जो कवर है इसको ओपन किया हूँ, लेकिन वायर कोई जगह पे कटा हुआ नहीं दिख रहा है, मतलब वायर का प्रॉब्लम नहीं है। तो हम लोग इसको क्या करेंगे, चालू करके पहले एक बार देख लेते हैं क्या प्रॉब्लम है, फिर आगे पता चल जाएगा कि क्या है। तो ये वाला जो बटन है ये स्प्रिंग का मोटर का है। तो जैसे इसको ऑन किया हूँ तो टाइमर भी आवाज़ आ रहा है और मोटर आवाज़ तो आ रहा है, मोटर फ्री है लेकिन मोटर पे आवाज़ आ रहा है लेकिन मोटर नहीं चल रहा है। तो इसको हम लोग वायरिंग जो है इसको वायर ओपन करेंगे, ये टेप हटा के फिर देखेंगे, इस पर क्वांटिटी चेक करेंगे। सबसे पहले क्वांटिटी चेक करने के बाद डायरेक्ट चालू करके भी देखेंगे। तो पहले क्वांटिटी देखेंगे, सही होगा तो ही डायरेक्ट चलाएंगे, चालू करेंगे। और कैपेसिटर भी चेक करेंगे कि सही है कि नहीं, क्योंकि पावर सप्लाई आ रहा है। कैपेसिटर का प्रॉब्लम होता है तो क्या है कि मोटर धीरे घूमता है या जैम हो जाता है, घूमता नहीं। लेकिन इस पे जब पावर सप्लाई देते हैं, ब्रेक बाहर तरफ खींच के रखते हैं तो मोटर तो फ्री रहता है और मोटर में गो करके आवाज़ आता है लेकिन मोटर नहीं चलता है। तो यहाँ पे तीन जो वायर है, एक तो ब्लू वायर है, एक रेड वायर है, एक वाइट वायर है। ये तीनों वायर हम लोग अलग कर देंगे। इसमें से एक फेज है, एक न्यूट्रल है और एक स्टार्टिंग है। नॉर्मल वायरिंग है। रनिंग कॉमन स्टार्टिंग किस तरह निकालते हैं, मेरा पिछला वाला Video है, आप जाके मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। अब मोटर हो या कंप्रेसर हो या कोई भी चीज़ जिस पे आप वायर कॉयल बना हुआ होता है उस पर हर जगह पे रनिंग कॉमन स्टार्टिंग सेम तरीका होता है निकालने के लिए। जैसे हम लोग इसका वायरिंग अलग कर दिया हूँ, यहाँ पे रेड ब्लू और वाइट तीन वायर है, मतलब इसमें से एक वायर न्यूट्रल है, एक वायर फेज है और एक वायर स्टार्टिंग है।
तो हम लोग इसका क्वांटिटी पहले चेक कर लेंगे तीनों में अलग अलग, मतलब क्वांटिटी सही नहीं होगा तो मोटर ख़राब है ऐसे ही पता चल जाएगा। तो मीटर को क्वांटिटी मोड पे रखेंगे और इसको चेक करेंगे। तो क्वांटिटी जैसे अभी मीटर को एक बार देख लेते हैं तो क्वांटिटी दिखा रहा है। अब वायर को चेक कर लेते हैं, एक एक करके देखेंगे, रेड वाइट, रेड ब्लू या ब्लू वाइट, सब में अलग अलग देखेंगे। तो रेड और वाइट इसमें भी क्वांटिटी बता रहा है। क्वांटिटी भी चेक कर सकते हो या ओम्स पे भी चेक कर सकते हो, दोनों अलग अलग है, लेकिन क्वांटिटी सही रहेगा तो ओम्स भी सही रहेगा। मतलब जो प्राइमरी जो चेक करने का तरीका होता है क्वांटिटी चेक करने से हो जाता है। जैसे रेड और वाइट में भी क्वांटिटी दिखा रहा है, वाइट ब्लू में भी दिखा रहा है और रेड ब्लू में भी दिखा रहा है, मतलब तीनों में क्वांटिटी सही है। तो इसका ऊपर का जो टॉप है उसको भी खोल के एक बार देख लेंगे। तो ऊपर का कभी कभी क्या होता है, नीचे वायर नहीं काटता है तो चूहे ने फिर ऊपर काट देता है। जैसे इसका wiring diagram है, रेड स्टार्टिंग है, ब्लू रनिंग है और वाइट कॉमन है, और इसका ऊपर का टॉप में भी वायर काटा हुआ नहीं है। तो मोटर में कुछ प्रॉब्लम है तो हम लोग क्या करेंगे, मोटर को ओपन कर लेंगे, क्योंकि वायर कोई जगह कटा नहीं है, क्वांटिटी सही है, पावर सप्लाई भी जा रहा है लेकिन मोटर नहीं घूम रहा है। मतलब मोटर क्वांटिटी सही होने के वजह से भी कभी कभी कोई कोई मोटर में क्या होता है, इंटरनल एक ऑयल भी होता है, वो टिप कर जाता है, फिर भी प्रॉब्लम नहीं हो, प्रॉब्लम होता है, नहीं चलता है, लेकिन इस पर भी ऐसे नहीं है। तो हम लोग मोटर को ओपन करेंगे। मोटर को ओपन करने के लिए उसका जो ब्रेक व्हील है उसके साथ एक स्क्रू होता है और सैप के साथ एक स्क्रू होता है। दो स्क्रू हम लोग निकाल दिए हैं और रैचेट के माध्यम से हम लोग जो उसका लेग है, लेग के साथ तीन स्क्रू है उसको भी ओपन कर लेंगे, फिर मोटर को बाहर निकालेंगे। ये सैमसंग का जो ये वाला जो मोटर मॉडल है 7.2 वाला, तो ऊपर का जो मतलब फ्रंट साइड जहाँ से कपड़ा अंदर डालते हैं तो वो वाला ग्रिल नहीं खोलेंगे तो भी चलेगा, क्योंकि ग्रिल ऊपर का जो डोर है, डोर और उसका ड्राम दोनों का गैप बहुत ज़्यादा है, तो ड्राम को ऊपर तरफ पकड़ के रखेंगे तो मोटर इसी तरह बाहर आ जाएगा। जैसे हम लोग मोटर बाहर निकाल लिया हूँ, जैसे ये पुराना वाला मोटर है और बाजू में नया वाला मोटर है, तो उसी जगह पे हम लोग नया मोटर लगाएंगे, क्योंकि मोटर मतलब सील करा हुआ है, मतलब स्क्रू सिस्टम नहीं है। इसको ओपन करने जाएंगे या रिपेयरिंग करने जाएंगे तो कस्टमर का जल्दी था तो इसको नया मोटर लगाएंगे उसी जगह पे। तो इसका भी वायरिंग सेम है, जैसे रेड वाला स्टार्टिंग है, ब्लू वाला रनिंग है और वाइट वाले है जो है कॉमन है। मतलब पुराना वाला जो मोटर है और नया वाला मोटर है सेम ही है, कंपनी अलग अलग है। ये ए डी एन कंपनी का है, वो पहले वाला जो ओरिजिनल है वो सैमसंग कंपनी का है।
लेकिन दोनों का कैपेसिटर अलग अलग है। मतलब इस पर पाँच एम्पेयर का, सॉरी पाँच एम एफ डी का है कैपेसिटी कैपेसिटर और पुराना वाला में छः एम एफ डी का है। तो एक एम एफ डी में ज़्यादा फ़र्क नहीं करे करेंगे, चल जाएगा। तो सबसे पहले इसका सैप जो है इसको ग्रीज लगा के लुब्रिकेंट कर लेंगे, क्योंकि इसके ऊपर एक प्लास्टिक बूच लगेगा ये वाला, और इसके साथ साथ जो ब्रेक व्हील है उसको भी बिठाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग उसका जो ब्रेक प्लेट है उसको मोटर के साथ लगा लेंगे, तीन स्क्रू उसको टाइट कर देंगे तो बॉडी के साथ मोटर का जो ऊपर का बॉडी है उसके साथ फिक्स हो जाता है। और प्लास्टिक का जो बूस है उसके ऊपर उसका जो ब्रेक व्हील है उसको बिठा के बाहर ही इसका जो ब्रेक व्हील है उसका स्क्रू टाइट कर लेंगे। इसमें क्या होता है, क्योंकि मोटर को जब मशीन का अंदर लगा देंगे तो नीचे का स्क्रू और शेप में दोनों लगाने में थोड़ा मुश्किल होगा। तो ये ब्रेक व्हील वाला जो स्क्रू है ये बाहर ही हम लोग टाइट कर लेंगे और इसको अच्छे तरह से टाइट करना पड़ेगा, क्योंकि जब रनिंग में दरवाज़ा ओपन होता है तो ब्रेक तुरंत से उसको पकड़ लेता है, तो स्क्रू लूज़ होगा तो ये जो ब्रेक व्हील है ये घूम जाएगा सब के। तो हम लोग रेडी कर लिया हूँ। अभी मोटर को अंदर बिठा के रैचेट के माध्यम से वो तीन जो लेग है उसका स्क्रू टाइट कर देंगे, फिर इसका कनेक्शन करेंगे। तो ये ऑयल लगाने के बाद थोड़ा मुश्किल हो जाता है कि यहाँ पे गैप और फिर भी लग जाता है, यहाँ पे गैप हाइट थोड़ा बढ़ जाता है। जैसे हम लोगों का मोटर का जो सिस्टम है वो तीनों लेग पे बिठा दिया हूँ, अभी स्क्रू टाइट करना बाकी है। तो रैचेट के माध्यम से इसको टाइट कर लेंगे, क्योंकि छोटा स्क्रू भी, भी टाइट करने में टाइम लग जाता है और टाइट भी सही तरीके से नहीं होता है, क्योंकि रैचेट में उस पर स्क्रू मतलब गुटी जो रेंज होता है वो इजी तरह से बैठ जाता है और पकड़ भी सही होता है, तो उसमें पकड़ने से अच्छा होता है। जैसे इसको वायरिंग है, रेड जो वायर है स्टार्टिंग है और ब्लू जो है उसका रनिंग है और वाइट जो है कॉमन है। तो हम लोग रेड वायर के साथ कैपेसिटर का कोई भी एक वायर लगाएंगे और ब्लू के साथ कैपेसिटर का दूसरा वायर और रनिंग मतलब रनिंग और वाइट वाला जो है वो कॉमन है। पुराना वाला जो कैपेसिटर है सिक्स एम एफ डी का है और एक एम एफ डी का डिफरेंस इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये पुराना कैपेसिटर है, तो इसी कैपेसिटर को हम लोग यूज़ करेंगे। तो हम लोग वायरिंग कर देंगे। वायरिंग करने के लिए रेड वायर के साथ मोटर का जो रेड वायर, रेड वायर का मतलब कैपेसिटर का जो रेड वायर है वो स्टार्टिंग है, तो इसको ज्वाइन करके टेप कर देंगे क्योंकि साथ दूसरा वायर नहीं लगेगा क्योंकि ये स्टार्टिंग वायर है।
और ब्लू जो वायर है ये न्यूट्रल मतलब पावर सप्लाई का न्यूट्रल या फेज कोई भी एक वायर के साथ अपना जो मोटर का ब्लू वायर है वो वायर लग जाएगा। तो इस पर क्या होगा, रनिंग और स्टार्टिंग हो गया। और वाइट वाला जो है आप रनिंग पे न्यूट्रल देंगे तो वाइट वाला कॉमन देना पड़ेगा, ये सॉरी रनिंग फेज देना पड़ेगा, मतलब कोई भी एक वायर, मतलब वाइट वाला है रनिंग है, सॉरी वाइट वाला जो है उसका कॉमन है और ब्लू वाला जो है उसका रनिंग है और वाइट वाला जो है ये सॉरी रेड वाला जो है स्टार्टिंग है। तो तीनों वायर लग गया है। इसका ब्रेक जो है इसको अलग कर देंगे, अभी कंप्लीट लगाया नहीं क्योंकि हम लोग ऐसे नॉर्मली चालू करके देखेंगे, फिर इसको मतलब फिटिंग करेंगे। तो इसको प्लग पॉइंट पे डाल के चालू करते हैं, फिर देखते हैं मोटर सही तरह से काम कर रहा है कि नहीं। मोटर सही तरह से काम करेगा तो हम लोग इसको फिटिंग कर देंगे। जैसे इसको ऑन करते हैं तो मोटर तुरंत चालू हो जाता है। जैसे अभी देखो मोटर चल रहा है, मतलब इस तरह प्रॉब्लम आएगा तो आप मोटर को रिपेयरिंग भी कर सकते हैं या चेंज भी कर सकते हैं और ये प्रॉब्लम दूर कर सकते हैं।